एपिसोड 17 के स्टार्टिंग में हम वुजिन को देखते हैं, जो एक कपल को बात करते हुए देखता है, जहां उनकी थोड़ी बहस हो जाती है। तो लड़की बोलती है, मैं तुम्हें छोड़ दूंगी, और उसे जल्दी वहां से चलने को कहती है। जिन्हें देखकर वुजिन को जोंगयन याद आती है, जहां वो वुजिन को जल्दी चलने को कहती है। तो वो कहता है कि चलो कार ले लेते हैं। तो जोंगयन कहती है, थोड़ी दूर चलने के लिए कार क्यों लेना है, जहां उनकी थोड़ी बहस हो जाती है। तो जोंगयन बोलती है वुजिन से कि मैं तुम्हें छोड़ दूंगी। फिर वुजिन प्रेजेंट में वापस आता है तो उसे हैसू की आवाज़ आती है, जो उससे पूछती है कि वो किस बारे में सोच रहा है। उसके बाद हैसू वुजिन से पूछती है कि क्या वो ठीक है, तो वो कहता है नहीं। फिर वुजिन पूछता है कि क्या हम बात कर सकते हैं, तो हैसू कहती है हाँ। फिर हम दोनों को एक साथ बैठा हुआ देखते हैं, जहां वुजिन बोलता है कि मुझे लगता है कि मुझे अपने घर वापस चले जाना चाहिए, और बोलता है कि मैं वापस आऊँगा। तो हैसू बोलती है कि वो दो दिन बाद देश छोड़कर जा रही है। तो वुजिन उससे पूछता है कि क्या वो फिर से यूएस जा रही है, तो हैसू कहती है कि नहीं, मैं स्विट्ज़रलैंड जा रही हूँ। तो वुजिन उससे कहता है कि तुम्हें ऐसी कंडीशन में ट्रैवल नहीं करना चाहिए। तो हैसू कहती है कि ये कोई ट्रिप नहीं है, मुझे लगता है कि मुझे एक रास्ता मिल जाएगा मेरे दर्द को ख़त्म करने का। तो वुजिन उससे पूछता है कि तुम वापस आओगी ना, और हैसू से कहता है कि प्लीज़ वापस आना, मैं तुम्हारा वेट करूँगा। यहाँ सीन शिफ्ट होता है और हम हैसू और सोम को देखते हैं जो कि ड्रिंक कर रहे होते हैं, जहां सोम हैसू से पूछती है कि क्या तुम ठीक हो, तो हैसू बोलती है क्या मतलब। तो सोम कहती है कि मुझे सब पता है, तुम्हें क्या लगता है मैं बेवकूफ़ हूँ।
तो हैसू कहती है कि ऐसा कुछ नहीं है। तो सोम कहती है कि मैंने तो कुछ कहा ही नहीं। फिर सोम कहती है कि मुझे तुमसे जलन हो रही है, मैं उसके लिए ज़्यादा सही थी। वो यहाँ वुजिन के बारे में बात कर रहे होते हैं। तो हैसू कहती है मैंने बोला ना ऐसा कुछ नहीं है। तो सोम कहती है ठीक है ठीक है। फिर वो दोनों फिर से ड्रिंक करने लगते हैं और यहीं ये एपिसोड एंड होता है। एपिसोड 18 की शुरुआत में हम हैसू और सोम को ड्रिंक करता हुआ देखते हैं। उसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हम वुजिन को उसके घर पर देखते हैं, जहां वो अकेला ड्रिंक कर रहा होता है। तभी वहां जियोंगयोन आती है, उससे कहती है कि तुम ड्रिंक नहीं करते। तो वुजिन कहता है मैं बियर के साथ ठीक हूँ। फिर वो जियोंगयोन को सॉरी बोलता है। तो वो कहती है तुम हमेशा सॉरी क्यों रहते हो ओप्पा? तो वुजिन बोलता है सारी चीज़ों के लिए। तो वो कहती है कि कोई बात नहीं। फिर वो कहती है कि ओप्पा अब मुझे जाने दो और बोलती है मैं बस तुम्हें खुश देखना चाहती हूँ। फिर वुजिन उसे थैंक यू बोलता है। नेक्स्ट सीन में हम वुजिन को सियोयन के साथ देखते हैं, जहां वुजिन उससे पूछता है कि तुमने मुझे ऐसे अचानक मिलने क्यों बुलाया? तो वो कहती है मुझे आपसे बात करनी है। तो वुजिन वहां से उठकर जाने लगता है। तो सियोयन उसे रोकती है और उससे पूछती है कि दो हाइसू क्या तुम उसे पसंद करते हो? तो वुजिन कहता है अचानक से ये क्यों पूछ रही हो? तो सियोन बोलती है कि बस मुझे जानना है तुम उसे पसंद करते हो या नहीं। फिर वुजिन वहाँ से उठकर जाने लगता है। तो सियोन उसे रोकती है और उसे कुछ देती है। तो वुजिन उस तस्वीर को देखता है और शौक हो जाता है। नेक्स्ट सीन में हम कैफ़े में सोम और हैसू को देखते हैं। वो कुछ बात कर रहे होते हैं। उसके बाद सोम वहाँ से चली जाती है और हैसू जैसे ही दूसरी ओर मुड़ती है तो उसके सिर में बहुत तेज़ दर्द शुरू हो जाता है और वो बोलने लगती है कि अभी टाइम नहीं आया है, मेरे पास अभी दो दिन बाकी है। फिर उसे एक याद आती है जहां वो किसी का हाथ पकड़कर चल रही होती है। इस सीन को हमने पहले भी देखा है, पर इस बार हमें उस इंसान का चेहरा दिखाया जाता है जो कि और कोई नहीं जोंगयन होती है। इसका मतलब हैसू जोंगयन को पहले से ही जानती थी और फिर वो बेहोश हो जाती है और यहीं ये एपिसोड एंड होता है। Thanks for watching, bye bye.